स्टेंडर्स सेवन, मैस सब्जेट, चैप्टर एट, प्रैक्टिस सेट, थर्टी, सिक्स यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड में फिलप्स है देखो, सिंप्लिफाई, 3x-11y-17x-13y मतलब यहाँ पे इन दोनों का माइनस करना है बराबर अंसर, सिंपली, एकदम सिंपल है, 3x, यहाँ पे माइनस का साइन है तो 17x का भी माइनस साइन हो जाएगा, प्लस, माइनस, माइनस मतलब 17 में से 3 गए, कितना है 14, तो 14x है क्या कि इधर है बराबर, तो यह आंसर हो सकता है क्या, सिर्फ हमें एक ही expressions का नहीं देखना है, हमें y का भी देखना है मतलब x variable का हो गया, भी y का देखो, यहाँ पे minus sign है, यहाँ पे plus है, into bracket minus sign है तो 13y का भी minus sign हो जाएगा, minus, minus क्या हो जाएगा plus 13, मतलब 13 और 11, कितने हो जाएगे 24, यहाँ पे 54 है इसका मतलब यह answer है नहीं, मतलब starting में minus 14x आना चाहिए, और 24 आना चाहिए, तो यहाँ पे किदर भी वो नहीं है, तो यहाँ पे देखो, इस option में देखो, 7 और 2 का multiply कितना हो जाएगा, minus 14x, right और 12 और 2 का भी multiply कितना हो जाएगा, 12 और 2 का multiply हो जाएगा 24, मतलब हमने यहाँ पे जो answer निकाला, वो यह है, तो इसके लिए इसका options यह सही है, तो हम यह sums orally भी solve कर सकते हैं, थोड़ा दिमाग लगाना होगा, अभी second में देखो, the product, product यहने multiplication करना है, the product of 23x square y cube z and minus 15x cube y z square, इसका answer कितना हो जाएगा, simple सी बात हम 23 और minus 15 का multiply करेंगे, तो 23 और 15 का multiply आ रहा है, minus 345, मतलब यहाँ पे minus 345, बाकि किदर भी minus 345 नहीं है, तो चला हम variable का देख लेंगे, यहाँ पे x square है, यहाँ पे x cube, तो variable में जब multiply होता है, तो index का क्या हो जाता है, plus हो जाता है, तो 3 और 2 कितना हो गया, 5, तो x का index 5 है, y देखो, यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 1 है, y का भी index 4 हो गया, और z का भी power देखो, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 है, मतलब इसका answer यह है, आया समझ में, अभी थर्ड देखो, solve the following equation, यहाँ पे हमें equations solve करने हैं, तो first sum है, 4x plus 1 upon 2 is equal to 9 upon 2, तो यहाँ पे जब हम equations solve करते हैं, तो मैंने पहले यह बता है, कि like time हम नजदिक लेकिया आते हैं, तो 4x के लिए यहाँ पे कोई like time है, नहीं, हमें x की value निकालनी है, solve करना है, मतलब x की value निकालनी, इसलिए यहाँ पे हमने is equal to का sign दे दिया, यह is equal to की sign की वज़े से, यहाँ पे 2 side हो गए, यह left side और यह right side, जब भी कोई number अपने side change करता है, तो उनकी sign change हो जाती है, यह मैंने बार-बार बताया है, तो is equal to के बाद क्या है, 9 upon 2, यह लिख लिया, यह जो plus है, यह अपने side change करेगा यह number, इसलिए वो क्या हो गया, minus 1 upon 2, मतलब यह like term हो गए, numbers, और यह एक अकेला ही है, 4x is equal to, upon में है, denominator same है, तो एक ही बार लिखेंगे, और 9 और 1 की minus हो जाएंगी, 8 upon 2, तो अंसर आ गया, 8 upon 2, तो यहाँ पे अगर हमने इसको divide कर लिया, 2 1s are 2, 2 4s are 8, तो अंसर आ गया, 4x is equal to 4, अभी हमें x की value निकालनी है, x को इधर ही रखा, is equal to 4, यह multiply, इस side आएगा, तो divide हो जाएगा, 4, 1s are 4, 4, 1s are 4, तो x की value कितनी आ गई, 1, यह होगे आपका answer, जब हमें बताया जाता है कि solve the equation, तो इसका मतलब होता है, उस equation में जो variable होगा, मतलब जो English letter होगा, उसका हमें value निकालना है, same thing, second sum देखो, 10 is equal to 2y plus 5, अभी यहाँ पे मैं 10 के नीचे 10 लिखे, इस equal to के नीचे, is equal to का sign, और हमें value कि इसकी निकालनी है y की, इसलिए यह, sorry, take minute, हमें जिसकी value निकालनी है, वो अगर left side होगा, तो हमें left side में ही रखना है, और right side में होगा, तो right side में ही रखना है, तो हमें 2y की value निकालनी है तो उसके साथ 2 भी है तो हमने 2y इस तरफ लिख लिए क्योंकि वो right side में लिए left side में क्या है 10 अभी ये plus 5 number number नजदिक आ जाएंगे तो ये plus 5 जब अपनी side change करेगा तो क्या हो जाएगा minus 5 10 में से 5 गए 5 is equal to 2y अभी हमें भाई के value निकालनी है भाई को इधर ही रखा जिस side में उसी side में यहाँ पे 5 ये 2 multiply है वो left side में आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा मतलब multiply है तो वो divide हो जाएंगे इनका divide नहीं होता है इसलिए इसका answer यही 5 upon 2 is equal to y अभी थर्ड sum देखो left side में तो हम left side में ही रखेंगे is equal to 1 ये 4 number number like term नजदिक आ जाएंगे तो ये minus 4 यहाँ पे हो जाएगा plus 4 5m is equal to 4 और 1 क्या हो क्या 5 हमें m की value निकालनी है m ये small है ये 5 यहाँ पे multiply है यहाँ पे आने के बाद क्या हो जाएंगे divided 5 यहाँ पे 5 इसलिए इस variable की price कितनी आ गई 1 m is equal to 1 अब 4 sum देखो 6x minus 1 is equal to 3x plus 8 यहाँ पे देखो variable दोनों तरफ है तो हम नजदिक लेके आएंगे like term ये 3x इस side आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा minus is equal to 8 इसी side में है right side तो इसका कोई sign change नहीं होगा ये minus 1 left side से right side आ रहे है तो ये plus 1 हो जाएंगे तो 6x में से 3x plus minus 6 में से 3 गए 3x is equal to 8 और plus 1 9 अब यहाँ हमें x के value निकाल नहीं है x को इदर ही रखा 9 ये 3 multiply है यहाँ पर आने के बाद क्या हो जाएगे divided 3 1 जा 3 3 9 जा sorry 3 3 जा 9 तो यहाँ पर x की value कितनी हो जाएगे 3 ये आगे आपका answer 5th sum देखो 2 into bracket x minus 4 is equal to 4x plus 2 अब यहाँ पर देखो bracket के बाहर 2 है और 2 और ये bracket इसमें कुछ भी sign नहीं है जब कोई भी sign नहीं होता है इसका मतलब वहाँ पर multiply का sign होता है तो 2 ने x को multiply किया 2x 2 ने 4 को भी multiply किया 2 4 is a 8 ये हमने solve कर लिया आगे same thing हमने वैसे के वैसे equation लिख लिया अभी देखो जो like term में वो नजदिक आ जाएंगे 2x और 4x ये 2x ये 4x right side में है left side में आएंगे तो minus हो जाएंगे is equal to 2 ये minus 8 left side में से right side जाएंगे तो plus 8 हो जाएंगे अभी यहाँ पे देखो plus minus minus 4 में से 2 गए answer आ गया 2x इन में से जो बड़ा नंबर है उसके sign answer को लगेगी 4 बड़ा नंबर है minus 2x is equal to 8 और 2 कितने हो गए 10 अभी हमें x की value निकालनी है तो x is equal to 10 ये minus 2 है लेकिन ये minus 2 यहाँ पे multiply है तो ये minus 2 यहाँ पे divide हो जाएंगे ना कि minus 2 यहाँ पे plus 2 होंगे क्योंकि minus 2 यहाँ पे उनकी जो minus 2 x के लिए क्या है multiply है इसलिए ये minus 2 यहाँ पे divide हो गए 2 1s are 2 2 5s are 10 तो therefore x की value कितने हो जाएगे plus minus minus 5 आंसर आ गया x is equal to minus 5 6 sum देखो 6 sum यहाँ पे same है bracket के बाहर 5 लिखे हुए तो same thing 5 से हमें इस bracket को multiply करना है 5 ने x को multiply किया 5 x 5 ने 1 को multiply किया 5 1s are 5 is equal to 74 यहाँ पे कुछ variable एक ही बाहर है तो 5 x वैसे के वैसे 74 और यह plus 5 यहाँ पे जाएंगे like तब नजदिक आ गई minus 5 हो गए 5 x is equal to 74 में से 5 गए कितना आ गया answer 69 हमें x की value निकालनी है x is equal to 69 upon यह multiply 5 तो यह हो जाएंगे divided अभी 5 से यहाँ पे divide नहीं हो रहा है 69 को तो answer यही आ गया अभी इस 34 exercise में sorry 36 exercise में total sum है 7 अभी आगे तुम लोगों को 4 world problem है तो वो 4 world problem मैं next वीडियो में आपको send करूंगी अभी फिलहाल यहाँ तक हम stop करते हैं करते हैं to